नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं fundamental rights को, मौलिक अधिकार। इसके अंदर हमने जैसे कि पिछली वीडियो के अंदर यानी पार्ट वन के अंदर हमने 22 तक यानी आर्टिकल 22 तक हमारे जो fundamental rights आते हैं वो सारे कर लिए थे। और आज हम अपने fundamental rights को लगभग खत्म कर लेंगे इस वीडियो में। और अगली वीडियो के अंदर जो कुछ एक इंपॉर्टेंट, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर आज की इस वीडियो में 32 तक आर्टिकल करवा दूंगा, जो एक रह जाएंगे ना, 33 रह जाएगा, 34 रह जाएगा, 35 रह जाएगा, ये आर्टिकल हम जो है अलग से कर लेंगे। एक साथ ही साथ इसके अंदर 31 भी हम जो है वो अलग से करेंगे, आज की इस वीडियो में नहीं आएगा क्योंकि ये एक अलग चैप्टर सा हो जाता है एक तरीके से, तो इनको हम अलग से देखेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में 32 तक जो है वो आर्टिकल हम कंप्लीट कर लेंगे। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर देख लीजिए, एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है पॉलिटी करके, तो वहां से आप देख सकते हैं। ये इलेवेंथ वीडियो है, 10 की 10 जो पिछली वीडियोस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, जाकर देखिए, बहुत अच्छे से उनको समझाया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं, हमने पिछली वीडियो में क्या किया था कि हमने मौलिक अधिकार स्टार्ट किया था। मौलिक अधिकार कौन से भाग में आता है, तो भाग 3 में आता है, इसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं ये। साथ ही साथ मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं, मौलिक अधिकार हमने कहाँ से लिए हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए से लिए हैं। ओके, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब साथ ही साथ हमने देखा था कि मौलिक अधिकार को कैसे डिवाइड किया हुआ है, एक तो समता या समानता का अधिकार, ओके, फिर हमने स्वतंत्रता का अधिकार, तो ये दो जो सेक्शन है हमने कंप्लीट कर लिए थे। अच्छा, आज हम करेंगे शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये 3 से लेके ये जो 6 हैं, इन मतलब कि इन चारों भागों को हम आज की इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बात करें हम शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार में दो आर्टिकल आते हैं, एक Article 23 और एक Article 24। अच्छा, Article 24, 23 में क्या कहा है, क्या कहा गया है कि मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम पर प्रतिषेध। मतलब कि देखिए इसका मतलब यह है कि किसी भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग को, मतलब होता है ना कि इंसानों को बेचा जाता है, ज़्यादातर लड़कियों को, बच्चों को बेच दिया जाता है, तो वो एक ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है। उस ट्रैफिकिंग के ऊपर यहाँ पर कानून बनाया गया है कि वो गैर कानूनी है, अगर ऐसा कोई करता हुआ व्यक्ति पाया जाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, तो एक दंड भी दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें किसमें कही गई हैं, Article 23 में। तो Article 23 कहता है कि देखो इंसानों की यानी व्यक्ति की खरीद बिक्री, बेगारी और इस प्रकार का अन्य जबरदस्ती लिया हुआ श्रम जो है वो निषेध ठहराया जाएगा। अब देखो एक तो बिक्री हो गई, भाई बेच रहे हो आप, जैसे सामान हम खरीदते हैं बेचते हैं, वैसे अगर इंसानों की खरीद खरीद बिक्री चल रही है तो भैया वो एक गैर कानूनी है। साथ ही साथ आप किसी व्यक्ति से जबरदस्ती काम नहीं ले सकते। दो चीजें समझनी है, एक तो जबरदस्ती आपने उसको फोर्स लेबर करवा रहे हो आप, भाई ये काम कर क्योंकि तेरे माता पिता ने हमसे कर्जा लिया था, तुझे वो कर्जा चुकाना है तो तू ये काम करता ही रहेगा, उसको गुलाम बना के रख रखा है। आने वाले टाइम में उसकी पुश्तों को भी गुलाम बना के रखा है। तो ये जो चीज है ये गैर कानूनी है। ओके, साथ ही साथ एक और चीज गैर कानूनी है, अगर उसको बाउंडेड लेबर होता है उसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति को अगर आपने आ, भाई जितनी इनकम डिसाइड की हुई है, लोअर लोअर वेजेस अगर डिसाइड की हुई है, अगर उससे भी कम अगर उसको दिया जा रहा है ना, तो वो भी एक तरीके से निषेध है। Article 23 के अंदर वो चीज आती है कि वो भी चीज नहीं करेगा। अगर कोई इंसान लोअर वेजेस से भी नीचा अगर कम देता हुआ पाया गया तो इसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है, Fundamental Right है ये। क्लियर हुआ? अच्छा, अब यहां पर कहा गया कि जबरदस्ती आप किसी से काम नहीं करवा सकते, लेकिन एक जगह आप काम करवा सकते हो, वो कहां पर? राष्ट्रीय सेवा पर। राष्ट्रीय सेवा पर कैसे? देखिए, अगर हमारे देश के ऊपर अगर आक्रमण होता है या फिर हमारा देश जो है वो किसी युद्ध के अंदर आ जाता है, तो वहां पर अगर हमें जरूरत पड़ती है लोगों की या फिर राष्ट्र के अंदर ही सेवा के लिए जरूरत पड़ती है, तो हम वहां पर काम करवा सकते हैं या सरकार जो है वो काम करवा सकती है। ओके, तो ये एक चीज आपको ध्यान रखनी है। तो Article 23 हो जाएगा हमारे सामने कि जिसके अंदर बोला गया कि मानव के दुर्व्यापार और बलाश्रम का प्रतिषेध। अच्छा, Article 24 में क्या बोला गया? देखिए, Article 24 में बोला गया कि बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। बोला जाता है कि 14 वर्ष से, देखिए 14 वर्ष से आयु के कम बच्चों को कारखानों, खानों और अन्य किसी जोखिम भरे काम पर नियुक्त नहीं किया जा सकता। इसको मतलब, इसका मतलब समझो जरा। देखो क्या था, आ, 2005 तक, 2005 तक क्या होता था, एक 2005 के बाद अमेंडमेंट किया गया था। 2005 तक क्या होता था कि जो 14 साल के जो बच्चे हैं या उनसे कम उम्र की, 14 साल या 14 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनको किसी भी ऐसी एक्टिविटी के अंदर या कोई उनसे ऐसा काम नहीं करवा सकते कि जो उनकी जान को खतरा आ जाए। वहां पर बहुत ज़्यादा एक खतरनाक वाला काम हो जाता है, वो कारखाने हो गए, जैसे यहाँ पर बोला गया ना, जोखिम भरा काम हो गया, तो वहां पर आप काम नहीं करवा सकते बच्चे से। ये 2005 तक बोला गया था। 2000 मतलब और बाकी आप सेफ अगर कोई काम ना तो वो कर सकता है बच्चा, मतलब कोई जिसके अंदर जोखिम भरा नहीं है, जैसे बर्तन धोने वाला काम हो गया उसके अंदर जोखिम भरा नहीं हो जाता, तो वो बच्चा कर सकता है 14 साल का। तो ये 2005 तक हुआ करता था। 2005 के बाद एक अमेंडमेंट आता है, संशोधन किया जाता है, तो वहां पर यह कहा जाता है कि किसी भी तरीके का काम, ध्यान से सुनना, किसी भी तरीके का काम जो है वो अगर 14 साल का बच्चा करवाया जा रहा है, जैसे कि आपने देखा होगा जो घर होते हैं जहाँ पर बड़े बड़े घर होते हैं, जो काफ़ी अमीर फैमिलीज होती हैं, तो वो छोटे छोटे बच्चों को अपने पास रख लेती है कि छोटू ये कर दे, छोटू वो कर दे, तो वो छोटू छोटू करते हैं। या फिर आप ढाबे के अंदर देखते हैं तो बर्तन धो रहा होता है, तो वो सब चीज़ें। भाई सरकार ने कहा कि ये जो उम्र होती है ना, देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस उम्र में बच्चा सीखता है, इस उम्र में बहुत ज़्यादा सीखता है बच्चा, और आप वहां पर उससे काम करवा रहे हो, उसका एक तरीके से शोषण ही तो हो रहा है वो। उसको पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है, उसको समाज मतलब कि उस वक्त खेल कूदने की उसकी लाइफ होती है, पढ़ना इंपॉर्टेंट होता है, उस वक्त उससे वो काम करवाया जा रहा है तो वो गैर कानूनी है। तो ये 2005 के अंदर बोला कि अगर वो किसी ढाबे के अंदर भी काम करता हुआ मिल जाए या फिर कोई भी सेफ काम करता हुआ मिल जाएगा तो वो एक अपराध होगा, वहां पे 3 साल तक की सजा का प्रावधान कर दिया गया था यहाँ पर। अच्छा, बात बोल दी गई 2005 के बाद फिर 2016 भी आता है।
2016 में एक और अमेंडमेंट हो जाता है। अच्छा, 2016 में जो अमेंडमेंट होता है तो देखिए 14 से लेके 18 तक, 14 से लेके 18 तक यहाँ पर यह बात बोल दी जाती है कि इस उम्र के एज में जो भी है टीनेजर्स हैं, उनको किसी खतरनाक जगह पे काम या फिर जोखिम भरी जगह पे आप काम नहीं करवा सकते, वो निषेध हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर? तो Article 24 हमें बोलता है कि बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, इस चीज को ध्यान रखना है अपने को। ओके, तो चलिए अब आते हैं हमारे सामने धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपने जैसे कर्नाटका के अंदर हिजाब का जो एक विवाद देखा होगा, जिसमें कुछ जो बच्चियां हैं, मुस्लिम जो बच्चियां थी, वो हिजाब पहन के स्कूल के अंदर जा रही थी, कर्नाटका उडुपी स्कूल के अंदर या कॉलेज के अंदर जो जा रही थी, उस उनको जाने से बंद मना कर दिया गया था। तो क्योंकि कॉलेज वालों ने कहा था कि देखो आप हम ड्रेस पहन के आइए, आप हिजाब पहन नहीं सकते। तो उस वक्त ये बड़ा ही आ, सामने आने लगा, विवाद होने लगा, ये तूल पकड़ने लगा कि हमें अगर हमारा संविधान स्वतंत्रता देता है हमारे धर्म को अपनाने की, प्रचार करने की, प्रसार करने की, तो आप हमको वो कैसे रोक सकते हैं। तो वो किसके अंडर उन्होंने बोला, वो उन्होंने बोला 25 आर्टिकल के तहत। तो 25वें आर्टिकल के तहत ये बात बोली जाती है कि अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने की, आचरण और प्रचार करने की। देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अंतःकरण, धर्म के अबाध रूप से मानना, आचरण और प्रचार। देखो चार चीजें हैं यहाँ पर, अंतःकरण, धर्म का अबाध, आचरण और प्रचार। इसको समझो। अंतःकरण वो होता है कि आप अपने भगवान को या फिर आप जिसको भी मानते हैं, आप जिस भी रिलीजन में बिलीव करते हैं, तो आप अपने भगवान से, अपने अल्लाह से, अपने ईश्वर से कनेक्ट कैसे होते हैं, वो जो कनेक्ट होने का जो वे है वो एक अंतःकरण होता है। ओके, एक होता है धर्म के अबाध। धर्म का अबाध का मतलब ये होता है कि आपने खुले में आकर बोला, जैसे कि कोई हिंदू है तो वो आके खुले में बोलता है कि भैया मैं हिंदू हूं, तो वो कोई उसको रोक नहीं सकता ये कहने से कि वो हिंदू है या वो मुस्लिम है, वो क्रिश्चियन है, वो ईसाई है। वो बोल सकता है, वो अपने धर्म का मतलब कि सबके सामने ये कह सकता है कि भैया मैं इस धर्म को फॉलो करता हूँ। आचरण करना कि भैया वो एक तरीके से ये कहे, आचरण और प्रचार का मतलब होता है कि अब वो कहे कि भाई जो उसने धर्म मान रखा है कि उसको फॉलो करने के लिए कुछ रिचुअल्स, कुछ विधियां हैं, अगर वो उनको फॉलो कर रहा है, कुछ यज्ञ है उनको फॉलो कर रहा है, तो वो कर सकता है। प्रचार कि भाई कोई इंसान अगर प्रचार कर रहा है कि मेरे धर्म में ये अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसके अंदर ये सब चीज़ें नहीं है, तो वो प्रचार भी कर सकता है अपने धर्म को। लेकिन यहाँ पर एक क्लोज भी ये है कि आप प्रचार कर सकते हो लेकिन किसी को जबरदस्ती कन्वर्ट नहीं कर सकते हो किसी धर्म के अंदर। हाँ, किसी इंसान की अपनी इच्छा है, वो देखो वो एक अलग नियम हो जाता है कि कोई अगर कन्वर्ट करना चाहता है अपने आप को किसी दूसरे रिलीजन के अंदर, तो वो एक अलग प्रक्रिया आ जाती है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना, प्रचार के अंदर आप किसी को जबरदस्ती से कन्वर्ट नहीं कर सकते। ओके, तो ये Article 25 देता है। अच्छा, Article 26 क्या है? देखिए Article 26 जो है वो 25 आर्टिकल का एक बड़ा सा व्यापक रूप है।
यहां पर एक इंडिविजुअल की बात की जाती है, एक व्यक्ति विशेष जो है वो अपने धर्म को कैसे मान रहा है, उसका प्रचार कैसे कर रहा है, कुछ आचरण कैसे कर रहा है, तो वो उसके इंडिविजुअल की बात आती है। आर्टिकल 26 के अंदर एक पूरा समुदाय आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। व्यक्तियों को, व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थाओं को, अब संस्था बनाने का, क्योंकि वो एक संगठन बन चुके हैं तो संस्था बनाने की स्थापना का, उसको आगे बढ़ाने का, विधि सम्मत संपत्ति के अर्जन, स्वामित्व और प्रशासन यानी उसका एडमिनिस्ट्रेशन करने का अधिकार दिया जाता है यहाँ पर। तो आर्टिकल 26 क्या है कि आर्टिकल 25 का एक विस्तृत रूप है। यहाँ पर आप इंस्टीट्यूट स्थापित कर सकते हो, उनकी स्थापना मतलब कि आपने जैसे अपने धर्म को प्रचार करना तो आप वहां पर कर सकते हो। आर्टिकल 27 क्या कहता है? अब देखिए, आपने कोई प्रॉपर्टी ली सिर्फ और सिर्फ धर्म के लिए, वहां पर आपको काम करना है, तो उस प्रॉपर्टी पे टैक्स नहीं लेगा कोई भी सरकार, टैक्स नहीं ले सकती, केंद्र सरकार राज्य सरकार उसके ऊपर टैक्स नहीं ले सकती। वो आर्टिकल 27 बोलता है। राज्य किसी भी, यहां देखिए राज्य का मतलब यहां पर ध्यान रखना, ये राज्य नहीं जैसे राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, ये राज्य की बात नहीं हो रही, राज्य यहां पर देश की बात होती है यहाँ पर, ठीक है। पॉलिटी में, पॉलिटी के अंदर जो स्टेट होता है ना, स्टेट, स्टेट यहाँ पर इसका मतलब होता है देश, ध्यान रखना इस चीज का, यानी स्टेट का यानी राज्य, राज्य का मतलब यहाँ पर देश है। यहाँ पर हरियाणा, पंजाब वो अलग अलग स्टेट्स की बात नहीं हो रही, वो स्टेट्स होते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि राज्य यानी सरकार जो है वो किसी भी व्यक्ति से ऐसे कर देने के लिए, यानी ऐसे टैक्स के लिए बाध्य नहीं कर सकती जिसकी आय विशेष रूप से क्या है, धर्म या धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई है। उसको अगर कहीं से जो रुपया जो मिल रहा है वो एक तरीके से, या वो खर्च किया जा रहा है वो धर्म के ऊपर किया जा रहा है, तो उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। ये 27 में बोला। अब टैक्स ना लगेगा, रीजन क्या है? देखो, भारत सरकार को जितना भी टैक्स मिलता है पूरी अपने पूरे भारत के अंदर, वो कंसोलिडेट फंड के अंदर एक अंदर क्या होता है, इकट्ठा होता है, उसको भी हम करेंगे। तो वहां पर क्या होता है कि उस कंसोलिडेटेड फंड के फंड से जो है वो देश के अंदर अलग अलग विकासशील प्रोग्राम चलाए जाते हैं सरकार की तरफ से। तो सरकार जो है वो किसी भी धर्म के अंदर उस टैक्स को नहीं लगाती। जब वो उस टैक्स को नहीं लगाती तो एक तरीके से ये चीज कहना कि आप किसी भी किसी भी धर्म के ऊपर टैक्स से, जो भारत को हम जो टैक्स पेयर है उन्होंने अपना टैक्स दिया और उस टैक्स का यूज किसी भी धर्म को बढ़ाने प्रचारने में नहीं लगाया जा रहा, तो एक अच्छी चीज है ना। तो इससे ये नहीं होगा कि किसी दूसरे धर्म को प्रायोरिटी दी जा रही है। अगर सरकार ने किसी एक धर्म के ऊपर उसको प्रचार प्रसार करने के लिए टैक्स का यूज कर लिया, अपने कंसोलिडेटेड फंड से टैक्स का यूज कर लिया, तो सरकार को और बाकी धर्म के ऊपर भी उतना ही ध्यान देना पड़ेगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। अब यहां पर एक चीज ध्यान रखना, एक तो टैक्स होता है और एक फीस होती है। यहां पर कहा जा रहा है कि फीस ले सकते हैं। फर्क यहां पर है कि फीस क्या होती है सर। देखो, फीस होती है कि आप अगर वैष्णो देवी गए हैं तो वैष्णो देवी में होता है ना कि आपको एक केबल कार होती है, मतलब ऊपर था, तो वो उस केबल कार से आपको ले जाया जाता है, तो उस केबल कार की तो फीस लगती है ना।
वो ऐसे तो नहीं चल रही ना। उसका रख रखाव के लिए, उसके मेंटेनेंस के लिए वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट हो रहा है, वहाँ पर बिजली खर्च हो रही है, तो सारी चीज़ों को ध्यान रखने के लिए ये जो केबल कार होती है आपको लेके जा रही है, तो यहाँ पर आपको खर्चा तो देना पड़ेगा ना, आपको फीस देनी पड़ेगी, वो टैक्स नहीं होगा। तो फीस अलग है, टैक्स अलग है। यहाँ पर टैक्स नहीं लग सकते लेकिन फीस दे सकते हैं, और फीस के बदले कुछ सुविधाएं, कुछ सर्विसेज दी जाती हैं सरकार के द्वारा ही सर्विसेज दिया, फिर इन प्राइवेट इंडिविजुअल के द्वारा भी सर्विसेज दे दी जाती है। तो ये आर्टिकल 27 हो जाता है हमारे सामने। अच्छा, आर्टिकल 28 क्या कह रहा है? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल 28। आर्टिकल 28 इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपने, जैसे मैंने कर्नाटक का आपको शुरुआत के अंदर ही उदाहरण दे दिया कि कर्नाटक के अंदर क्या है कि आ, कोई भी इंस्टीट्यूट कैसे मना कर सकता है। कोई कोई आपने सोचा है कि आ, हमारे जो एक Fundamental Right 25 में जिसमें बोला गया है कि हम धर्म को मान सकते हैं, उसका प्रचार कर सकते हैं और हम खुलकर बोल सकते हैं कि भाई मैं इस धर्म से आता हूँ, तो वहां पर आप किसी को धर्म मानने से कैसे रोक सकते हो? तो वो आर्टिकल 28 में मैं समझाता हूं। देखिए आप यहां पर ना, तो आर्टिकल 28 के अंदर बोला गया है कि चार तरीके के इंस्टीट्यूट हैं। एक होता है गवर्नमेंट, एक होता है गवर्नमेंट और एक होता है गवर्नमेंट से सहायता प्राप्त, एक गवर्नमेंट से एडिड होता है, गवर्नमेंट से सहायता प्राप्त होता है, एक गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज्ड होता है, एक गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज्ड होता है, मतलब उसको मान्यता प्राप्त होती है, और एक प्राइवेट होता है, एक प्राइवेट होता है। तो आर्टिकल 28 बोलता है कि आप जो है अपने अपने हिसाब से अपने अगर शिक्षा संस्थान चलाना चाहते हैं तो वहां पर आप चला सकते हैं, लेकिन यहां पर कोई कहा गया है कि अगर उस शिक्षा संस्थान में एक तरीके से एक तो गवर्नमेंट है, जैसे कि कोई गवर्नमेंट स्कूल है, गवर्नमेंट कॉलेज है, तो यहाँ पर अगर कोई बोले कि आपको जो है वो कुरान पढ़नी होगी, आपको गीता पढ़नी होगी, आपको बाइबल पढ़नी होगी, आपको ये प्रेयर करनी होगी, तो ये सब चीज़ें नहीं चलेंगी। इसके अंदर तो बिग नो है भैया, नो नहीं, इसके अंदर तो बिल्कुल नहीं। दूसरी चीज़ है कि भाई किसी ने धार्मिक संस्था खोली तो एक तरीके से उसको गवर्नमेंट की, यानी कि जो देश देश की जो सरकार है वो उसको सहायता प्रोवाइड करवा रही है, तो इसके अंदर, और एक जो देश है उसने कहा कि मुझे सहायता नहीं चाहिए आपकी, आप मुझे मुझे मान्यता दे दीजिए। कोई इंस्टीट्यूट, आपने कोई इंस्टीट्यूट खोल लिया या फिर आपने कोई स्कूल खोल लिया, तो आपने कहा कि देखिए मुझे ना आप मान्यता दे दीजिए, तो सरकार ने आपको मान्यता दे दी। एक सरकार ने एक तरीके से किसी को मान्यता दे, मान्यता भी दी, किसी को सहायता भी दे दी रुपयों की। तो यहाँ पर जो है क्या धर्म को, या फिर कह सकते हैं कि यहाँ पर कोई पर्टिकुलर प्रेयर करवा सकते हैं हमारे बच्चे से, तो कहीं यहाँ पर भी करवा सकते हो, लेकिन कंपलसरी नहीं है। कंपलसरी इन द सेंस कि आप जबरदस्ती किसी बच्चे को पकड़ के लेकर आओ कि भैया हाँ तुझे पढ़ना ही पढ़ना है, तुझे पढ़ना है। जैसे आपने कोई स्कूल सुना होगा सेंट जोसेफ जो ये जैसे स्कूल होते हैं, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बच्चे की गर्दन पकड़ के लेके आए और उसको बोलें कि तुझे तो ये प्रेयर पढ़नी होगी। नहीं भैया, नहीं पढ़नी है। अगर वो कहे कि भैया ये तो एक जिसको मान्यता प्राप्त है, इसको सरकार ने मान्यता दे रखी है, आप यहाँ पर कंपलसरी नहीं है, आप करवाना चाहो तो करवा सकते हो, लेकिन जिस जिस भी बच्चे की इच्छा होगी तो वो करेगा, वरना वो नहीं करेगा। एक होता है प्राइवेट। अब प्राइवेट में भैया आपने जो एक तरीके से, एक तो आपने सुना होगा ना वो मदरसा, अब तो मदरसा में जाते हो तो स्पेशली रिलीजियस लर्निंग मतलब कि धार्मिक पढ़ाई करने के लिए जा रहे हो वहां पर, तो धार्मिक पढ़ाई करने के लिए जा रहे हो तो वहां पर ऑब्वियसली धार्मिक पढ़ाई करने पे जा रहे हो तो वहां पर आप कहो कि मुझे तो नहीं पढ़ना भैया, धर्म की बातें क्यों पढ़ा रहे हो? अरे भैया तुम आए हो उसी धार्मिक पढ़ाई करने के लिए, उसी इंस्टीट्यूट में हो, तो वहां तो धार्मिक पढ़ाइयां ही करवाई जाएंगी। तो यहाँ पर भैया यस है और ये कंपलसरी हो जाता है यहाँ पर। तो इस तरीके के चार इंस्टीट्यूट खोल सकते हैं। आर्टिकल 28 में ये बात बोली गई है। तो यहाँ बोला गया है कि राज्य विधि से, यानी जो सरकार ने अगर उसे पूर्णतः पोषित किया एक शिक्षण संस्थान है तो वहां पर कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दे सकते आप। मतलब कि सरकार ने पूरा फंडेड कर रखा है उसको, सरकार ही उसका पैसा, उसका लेन देन कर रही है, तो वहां पर नहीं कर सकते आप, उसको धार्मिक शिक्षा नहीं दे सकते। और ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थियों को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने या फिर किसी धर्मोपदेश के बलात् सुनने हेतु बाध्य नहीं कर सकते। भाई जबरदस्ती गर्दन पकड़ के लेके ही जा रहे हो कि हाँ भाई सुनो जो हम सुना रहे हैं तुमको, वो सब चीज़ें नहीं हो सकती इसके अंदर। तो ये थे हमारे सामने Article 23 से लेकर Article 24, 28 तक। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। फिर से कह देता हूँ, देखो पीडीएफ जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, ऐसा नहीं पीडीएफ भी नहीं प्रोवाइड करवाई जाएगी, पीडीएफ करवाई जाएगी, ये सारी चीज़ें आपको लिखी लिखाई मिल जाएंगी वहाँ पर। ओके, और जो बोल रहा हूँ वो थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना ताकि ये चीज़ें याद हो जाएँ। आगे चलते हैं। अच्छा, आर्टिकल अब बात करेंगे 29 से लेकर 30 तक। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जो हमने Article 25 से लेकर 28 तक जो पढ़ा है ना, ये जो बात बोली गई है यहाँ पर, कोई भी धार्मिक संस्थान की बात होती है, कोई भी इंसान अपने धर्म को प्रचार कर सकता है, प्रसार, ये सभी धर्मों की बात हो रही है यहाँ पर, चाहे वो माइनॉरिटी के अंदर हो चाहे वो मेजोरिटी के अंदर हो, यानी अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक सबके लिए यहाँ पर बात हो रही है। ये Article 25 से लेकर Article 28 यहाँ पर हर धर्म की बात हो रही है। यहाँ पर एक बात आ जाती है, हम बात करते हैं संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। Article 29 और Article 30 एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि दोनों आर्टिकल जो हैं वो एक तरीके से अल्पसंख्यकों के लिए, यानी कि माइनॉरिटी को ध्यान में रखते हुए ये जो आर्टिकल है यहाँ पर, जैसे कि अल्पसंख्यक वर्ग के हितों की संरक्षण, जैसे कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, अपनी लिपि, अपनी संस्कृति को सुरक्षित रखना चाहता है तो वो रख सकता है। और अगर वो किसी इंस्टीट्यूट में जाता है तो केवल इसलिए उसके साथ भेदभाव कर दिया जाए क्योंकि उसकी भाषा अलग है, क्योंकि उसकी जाति अलग है, क्योंकि उसका धर्म अलग है, क्योंकि उसकी संस्कृति, अगर ये बेस के ऊपर उसके साथ भेदभाव किया जा रहा है तो ये एक गलत होगा, आप उसमें एंट्री रोक नहीं सकते उसकी। और भारत के अंदर वर्तमान में छह समुदाय जैसे मुस्लिम, पारसी, ईसाई, सिख, बौद्ध, जैन, ये अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा इनको प्राप्त है। और अल्पसंख्यक समुदाय के विकास को समुचित आधार प्रदान करने के लिए 2005 के अंदर तत्कालीन केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री का 15 सूत्रीय कार्यक्रम शुरू किया था। तो यानी यहाँ पर एक तरीके से माइनॉरिटी का ध्यान रखा जाता है, लेकिन इस कदर भी ध्यान ही नहीं रखा जाता कि जो मेजोरिटी है उनको सरपास कर जाए। मतलब कि एक तरीके से भाई मेजोरिटी को तो बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया जा रहा, माइनॉरिटी ऊपर उठती जा रही है, तो ऐसा भी नहीं होगा। इक्वल लेके आना है, सब कुछ इक्वली करना है यहाँ पर।
और Article 30 के अंदर भी ये बोला गया है कि अगर कोई माइनॉरिटी, कोई अल्पसंख्यक समुदाय है, वो अपनी पसंद का कोई शिक्षण संस्थान खोलना चाहता है तो सरकार उसको वहां पर कोई हेल्प प्रोवाइड करेगी, ये कर सकती है यहाँ पर। तो देखिए कितना एक अलग यहाँ पर आर्टिकल आ जाता है। अभी आपने 28 आर्टिकल देखा, अब 28 आर्टिकल के बाद आप देख रहे हो 30 आर्टिकल। 38 आर्टिकल में बोला गया कि कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पसंद का शैक्षणिक संस्थान चला सकता है और सरकार उसको अनुदान यानी कुछ ना कुछ वहां पर रियायत देगी, उसको कोई छूट देगी वहां पर, और इसमें भेदभाव नहीं होगा यहाँ पर, और केवल ये माइनॉरिटी के लिए है यहाँ पर। ओके, तो ये हो जाता है हमारे सामने Article 29 और Article 30। अब आ जाते हैं हम Article 32 पे। अब बात करें, देखिए Article 30 तक तो हमने कर लिया सर, Article 30 तो कर लिया, लेकिन Article 31 कहाँ गया? तो 31 याद करो, 31 और 19 का एफ, तो ये दो आर्टिकल मैंने आप लोगों को करवाए थे संविधान संशोधन। अब आपको ध्यान रखना है कि कौन से संविधान संशोधन, वो मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को वो दिखा भी दिया था। एक संविधान संशोधन हुआ था 19 का, ये एफ है, ध्यान रखना। ये जो कौन से आर्टिकल है, right to property, right to property को हटाकर कौन से आर्टिकल में डाल दिया गया था, ये भी ध्यान रखना है। ये कानूनी अधिकार बना दिए गए थे, इनको लीगल यानी कि कानूनी अधिकार बना दिए गए थे। तो ये कौन से आर्टिकल में डाले गए थे, ये मैंने सारा आपको बताया हुआ है, पिछली वीडियो जाकर देखो, सारा यहीं पर नहीं बताऊंगा मैं। ओके, तो ये Article 31 जो है वो इसको हटा दिया गया था, इसके बारे में अलग चर्चा करेंगे अगली वीडियो के अंदर। ओके, अब आगे चलते हैं यहाँ पर, अब बात करते हैं 32 पे आते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार। देखिए डॉक्टर बाबा साहब भीम भीम भीमराव अंबेडकर साहब ने कहा था कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसको संविधान की आत्मा कहा गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पूछा जाए कि बाबा साहब के द्वारा संवैधानिक उपचारों के अधिकार को क्या कहा गया है, संविधान की आत्मा कहा गया है, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसके ऊपर। और यहाँ पर एक आर्टिकल जो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि Article 32 है, इसके अंदर पांच रिट निकाले जाते हैं, पांच रिट निकाले जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट दोनों रिट निकाल सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट Article 32 के तहत निकाल सकता है और हाई कोर्ट जो है वो Article 226 के तहत 226 के तहत रिट निकाल सकते हैं। रिट भी मैं आप लोगों को कराऊंगा कि रिट क्या होते हैं, पांच तरह के समादेश होते हैं, ठीक है, पांच तरीके के होते हैं। अब यहाँ पर जो है वो कैसे कैसे निकाले जाते हैं, इनका मतलब क्या होता है, वो सारी चीजों को समझेंगे। पहला होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी हेबस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी हेबस कॉर्पस। दूसरा होता है परमादेश, परमादेश का यानी मैंडमस। फिर आता है तीसरा प्रतिषेध लेख यानी प्रोहिबिशन। फोर्थ आता है उत्प्रेषण, उत्प्रेषण यानी सरसरी। फिफ्थ आता है हमारे सामने अधिकार परीक्षालेख यानी कोवरेंटो। अब यहाँ पर ये एक तरीके से जितने भी हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज नहीं है, ये दूसरी भाषा की, मतलब कि शायद लैटिन लैंग्वेज है ये हमारे सामने, उनसे लिए गए, जहाँ तक मैं अगर रॉन्ग नहीं हूँ तो।
यहाँ पर देखो बंदी प्रत्यक्षीकरण। अब एक एक करके बात करते हैं कि मतलब क्या होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, यानी हेबियस कॉर्पस की बात करते हैं। तो इसके अंदर बोला गया है कि यह उस व्यक्ति की प्रार्थना पर जारी किया जाता है जो उसको लगता है कि यार मुझे अवैध रूप से बंदी बना लिया गया पुलिस के द्वारा, और फिर क्या होता है कि न्यायालय के द्वारा जो बंदीकरण करने वाले अधिकारी को यह आदेश देते हैं कि आपने जिसको बंदी बनाया है उसको एक निश्चित समय के ऊपर, निश्चित जगह के ऊपर मतलब कि यहाँ पर उपस्थित करें, जिसमें न्यायालय क्या करेगा, कोर्ट क्या करेगा, ये जानने की कोशिश करेगा कि आपने किस आधार पर उसे बंदी बनाया है। तो ये हैबियस कॉर्पस हो जाता है हमारे सामने, बंदी प्रत्यक्षीकरण। फिर एक दूसरा आता है हमारे सामने परमादेश। परमादेश में यह है कि पर, कि परमादेश का लेख उस समय जारी किया जाता है कि जब कोई पदाधिकारी अपने काम को सही ढंग से नहीं कर रहा हो, सार्वजनिक के अधिकारी की बात हो रही है कि सार्वजनिक कर्तव्य का सही ढंग से वो पालन नहीं कर रहा हूँ। इस प्रकार के आज्ञा पत्र का आधार पर पदाधिकारी को उसके कर्तव्य का पालन करने का आदेश जारी किया जाता है। आपने शायद मूवी देखी होगी, शायद अगर देखी है नहीं देखी तो जाकर देखिएगा, जय भीम मूवी है, बहुत बढ़िया मूवी है, जिसके अंदर ये रिट का उल्लेख किया जाता है कि भाई आपको पालन करना ही होगा, वहाँ पर रिट जारी करवाया जाता है, तो ये रिट होते हैं वहाँ पर, उसका उल्लेख किया गया है, बहुत बढ़िया तरीके से वहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है जी जय भीम मूवी को। देखिए बहुत अच्छी मूवी है। और फिर यहाँ पर बात करेंगे, देखिए वो जय भीम मूवी ऐसा नहीं है कि आपको एंटरटेनमेंट के लिए वो चीज़ देखनी है, उसके अंदर सीखने को जानने को बहुत कुछ मिलता है, बहुत एक ट्रू स्टोरी के ऊपर आधारित है, ऐसा नहीं है कि वो फिक्शनल है, ट्रू ट्रू स्टोरी है उसके अंदर। अच्छा, आते हैं हम थर्ड के ऊपर। इसमें बोला गया कि प्रतिषेध लेख। अच्छा, प्रतिषेध लेख में यह आज्ञा पत्र सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा, जो उच्च न्यायालय द्वारा, देखिए सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय द्वारा निम्न और अर्ध न्यायिक न्यायाधिकारों को न्यायाधिकरणों को जारी करते हैं और आदेश देते हैं कि देखिए आप जो फैसला कर रहे हो, आप जिस मामले की कार्रवाई कर रहे हो वह आपके अधिकार से बाहर है, आप उसके ऊपर कार्रवाई नहीं कर सकते। ये प्रतिषेध लेख है। एक आता है सरसरी यानी उत्प्रेषण। उत्प्रेषण के द्वारा क्या होता है कि इसके द्वारा अधीनस्थ न्यायालयों को ये ऑर्डर जारी किया जाता है कि आपके पास जो भी मुकदमा इतने टाइम से पेंडिंग पड़ा है तो आप एक काम करिए, उसको अपने ऊपर की अदालत में भेजिए, वरिष्ठ न्यायालय में भेजिए, ताकि उसके ऊपर कुछ ना कुछ कार्रवाई करवाई जा सके। ये सरसरी हो जाते हैं। फिर एक आता है अधिकार परीक्षा लेख। अधिकार परीक्षा यानी कोवारंटो। अब कोवारंटो जैसे कि जब कोई व्यक्ति ऐसा अधिकार, ऐसा पदाधिकारी के रूप में काम करने लगता है कि भाई उसको वैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं है, वैधानिक अधिकार ही नहीं है, लेकिन फॉर एग्जाम्पल की एक मैं कहूँ कि हवलदार है, वो अगर इंस्पेक्टर का काम करने लग जाता है तो ये थोड़ा ना कर सकता है, उसको वैधानिक दर्जा थोड़ा ना दिया गया है, आप हवलदार हो भैया, आप हवलदार का काम करिए। लेकिन अगर वो करने लग जाए तो, तो सरकार, तो कोर्ट उसको उसको ये अधिकार परीक्षा लेख भेजेगी और उसे पूछेगी भाई किस आधार पर तुम ये काम कर रहे हो, और जब तक कोई आंसर सही ढंग से मतलब मिल नहीं जाता कोर्ट को, तब तक आप वो काम नहीं कर सकते। तो ये होता है अधिकार परीक्षा लेख। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये आर्टिकल समझ में आ गए होंगे, कौन कौन से हो जाते हैं हमारे सामने। ट्वेंटी थर्टी टू, थर्टी टू के अंदर हमारे सामने पांच रिट हैं, पांच रिट को आपको ध्यान रखना है, क्या क्या काम होते हैं उनके।
अब Article 32 में जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिट जारी करता है, लेकिन हाई कोर्ट 226 आर्टिकल के तहत रिट जारी करता है। आगे चलते हैं। एक बहुत बड़ा विवाद छिड़ा हुआ है हमारे इस बहुत टाइम से ही छिड़ा हुआ था, अब तो चलो इतना नहीं है, कि क्या मौलिक अधिकारों के अंदर संशोधन किया जा सकता है, क्या क्या उसके अंदर कोई अमेंडमेंट कर सकते हैं, क्या हम कोई फेरबदल कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसके ऊपर काफ़ी लंबा डिबेट भी चली हुई है। तो जैसे कि एक आता है गोलकनाथ बनाम पंजाब, पंजाब राज्य। तो देखिए मैंने भी आप लोगों को समझाया हुआ है कि गोलक वर, गोलकनाथ वर्सेस पंजाब स्टेट, इसको कहते क्यों है, ये क्या है, मतलब ये केस है क्या है, तो ये भी मैंने आप लोगों को समझाया हुआ है पिछली वीडियोज़ के अंदर। मैं सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा। तो देखिए गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य 1967 में निर्णय से पूर्व दिए गए निर्णयों में यह निर्धारित किया गया कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन किया जा सकता है। यानी 1967 में ये बोल दिया गया कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकते हैं, चाहे वो आर्टिकल 368 हो, चाहे वो चाहे वो मूल अधिकार यानी Fundamental Right ही क्यों ना हो। सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद उन्नीस सौ सतासठ में अपने जो निर्णय दिया था कि ये बोला था कि अगर आर्टिकल 368 के तहत, देखिए अगर कोई भी हमारे संविधान के अंदर संशोधन किया जाता है तो संशोधन होता किसके द्वारा, आर्टिकल 368 के द्वारा संशोधन किया जाता है। पार्लियामेंट को ये पावर प्रोवाइड कौन करता है कि आप संशोधन कर सकते हैं, तो आर्टिकल 368 प्रोवाइड करता है ये। तो ये कहता है कि आर्टिकल 368 के निर्धारित प्रक्रिया के माध्यम से अगर कोई संशोधन मूल अधिकारों में किया गया है तो भैया वो उनके ऊपर रोक लगाता है, अर्थात संसद मूल अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकता। यहाँ पर क्या बोला गया था, भैया कर सकते हैं, लेकिन आगे चल के थोड़े टाइम बाद बोल दिया कि नहीं कर सकते। वहीं चौबीसवें आर्टिकल में उन्नीस सौ इकहत्तर, चौबीसवें संविधान संशोधन में उन्नीस सौ इकहत्तर में बोला गया कि आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 में संशोधन किया गया और यह निर्धारित किया गया कि आर्टिकल 368 में दी गई प्रक्रिया द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकते हैं। अब यहाँ पर बोल दिया गया कर सकते हैं, तो देखिए कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, विवाद चल रहे हैं यहाँ पर। फिर केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गोलकनाथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, केशवानंद भारती बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें निर्णय दिया गया कि इस प्रकार के संशोधन को विधि मान्यता प्रदान की गई, अर्थात गोलकनाथ गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के निर्णय को निरस्त यानी उसको खत्म कर दिया गया यहाँ पर, तो यानी नहीं कर सकते ये बात बोल दी गई। बयालीसवां संविधान संशोधन होता है 1976, जिसमें बोला गया आर्टिकल 368 के जो सेक्शन 4 और सेक्शन 5 जोड़े गए, जिसमें यह व्यवस्था की गई कि अगर इस प्रकार किए गए संशोधन को किसी न्यायालय में प्रश्न नहीं किया जा सकता। मतलब कि यहाँ पर आर्टिकल देखिए, यहाँ पर जो सरकार थी उस वक्त इंदिरा गांधी की इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, और उस वक्त आप देखें ना एक ईरा चलता है, मतलब कि कांग्रेस का ईरा, मतलब कि नेहरू ईरा हो गया, गांधी ईरा हो गया, तो ये उस वक्त काल चल रहा था एक तरीके का, इंदिरा गांधी का एक तरीके का ईरा चल रहा था, तो वहाँ पर वो बहुत पावरफुल थी। तो वो बहुत टाइम बहुत ज़्यादा एक एक कह सकते हैं कि टसल में रहा करती थी, मतलब कि कोर्ट के साथ में उनकी बहुत ज़्यादा कहा सुनी समझो बहुत रही करती थी। तो कोर्ट कहता था कि ये नहीं हो सकता, तो वो इंदिरा गांधी जी कहती थी कि ऐसे कैसे नहीं हो सकता, हम कर सकते हैं। जैसे ऊपर बोल दिया आप नहीं कर सकते 368 के तहत, तो 368 के तहत तो, तो हाँ, इंदिरा गांधी जी ने क्या कहा कि अगर 368 के सेक्शन 4 और 5 जोड़ दिए उन्होंने, और सेक्शन 4 और 5 के तहत बोला कि अगर हम कोई भी संशोधन करते हैं Fundamental Right के अंदर तो आप उसको न्यायालय में नहीं ले जा सकते, यानी इन्होंने कहा न्यायालय ही दूर हो जाए यहाँ से, मतलब सुप्रीम कोर्ट को हटाने की कोशिश कर ली यहाँ से। फिर मिनर्वा मिल केस हुआ भारत संघ 1980 में, जिसमें निर्णय लिया गया, ये निर्धारित किया गया कि संविधान के आधारभूत लक्षणों की रक्षा करने का अधिकार जो होता है वो न्यायालय का। उन्होंने बोला कि आप कैसे कैसे कह सकते हो कि नहीं कर सकते आप इंटरफेयर, यानी कोर्ट, भैया Fundamental Right का सबसे बड़ा रक्षक कौन है? Fundamental Right का सबसे बड़ा रक्षक है खुद सुप्रीम कोर्ट। आप बोल रहे हो कि सुप्रीम कोर्ट उसके अंदर एंट्री ना करे तो ऐसा नहीं हो सकता ना, ये तो हम कर सकते हैं, मतलब होने नहीं देंगे। तो और न्यायालय इस आधार पर किसी भी संशोधन का पुनर्वलोकन कर सकता है कि अगर उसे लगे कि ये आ, यहाँ पर Fundamental Right का उल्लंघन हुआ है, उसका शोषण किया जा रहा है, तो भाई हम यहाँ पर जांच करेंगे। इसके इसके द्वारा आठ जो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा की गई व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया है। यहाँ पर यानी बोला गया था ना कि सेक्शन 4 और सेक्शन 5 के तहत कोई भी अगर फेरबदल की जाएगी Fundamental Right में तो उसको आप आ, सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में कहीं पर भी नहीं ले जा सकते। तो ये यहाँ पर ख़त्म कर दिया जाता है मिनर्वा मिल्स केस के अंदर, ये चीज़ें जो है वो ख़त्म कर दी जाती हैं। तो I hope so आप लोगों को ये आर्टिकल जो Fundamental Right है वो आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अब हमारे सामने Article 31, 33, 34, 35 ये बचे हुए हैं टोटल 4 आर्टिकल, इनको भी हम कर लेंगे। आ, ये आर्म्ड फोर्स से रिलेटेड है। आर्म्ड फोर्स में कैसे उनके Fundamental Rights हमसे अलग होते हैं, जो सिविलियन होते हैं उनसे कैसे अलग होते हैं, तो उनको भी हम जानेंगे। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पीडीएफ जो मैंने आप लोगों को बता दी है कि कहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी, एज वेल एज चैनल को भी शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। तो बने रहिए। Thank you for watching this video.